देवेंद्र जी कह रहे हैं ना, आपने ना बेसलाइन Maharashtra की पॉलिटिक्स की चेंज कर दी है, क्योंकि आपका पिछली बार मैक्सिमम वोट शेयर था, पच्चीस परसेंट से ज़्यादा वोट शेयर था, और आपके पुराने दोस्त और इस वक्त जो आपके जानी दुश्मन पॉलिटिकल कह सकते हैं उद्धव ठाकरे, उनकी पार्टी का बीस परसेंट प्लस वोट शेयर था, पर उन्हें पीएम मोदी के नाम पे पूरा वोट मांगा था। अब जितना भी ऑपोजिशन का वोट है, लोग कह रहे हैं कि स्ट्रैटेजी देवेंद्र फडणवीस की रही थी कि उस वोट को स्प्लिट कर दें, और इस बार जितना भी ऑपोजिशन का जो एनसीपी का वोट था अब वो आधे में बढ़ चुका है, जो शिवसेना का वोट था वो आधे में बढ़ चुका है। क्या इस तहत में ये महायुति बनी थी या ये जो एनालिसिस है ये आप इससे अग्री नहीं करते?
नहीं, देखिए, ये महायुति इसलिए बनी कि 2019 में उद्धव ठाकरे जी ने पीपल्स मैंडेट, लोगों के मैंडेट का कत्ल किया, उस मैंडेट की पीठ में छुरा घोपा और केवल पद की लालसा के लिए उन्होंने इतने सालों के हमारी दोस्ती को ठुकराया। और बाला साहब ठाकरे कहते थे, जिस दिन मुझे कांग्रेस के साथ जाने की आवश्यकता पड़ेगी उस दिन शिवसेना का दुकान बंद कर दूंगा। लेकिन उद्धव जी ने अपने पिता के वचनों को झूठा ठहराते हुए कांग्रेस का दामन थामा, एनसीपी का दामन थामा। उस समय धीरे धीरे जब उनकी सत्ता आगे बढ़ रही थी तो उनकी पार्टी के लोगों को यह ध्यान में आया, हिंदुत्व छूट गया है, विचार छूट गए, जमीन खिसक रही है, और वहीं उद्धव जी की पूरी राजनीति बेटे के लिए, आदित्य के लिए चल रही है। जो कद्दावर नेता थे उनको कट्टू साइज किया जा रहा था। तो ऐसे समय उन सभी के अस्तित्व का जब प्रश्न निर्माण हुआ तो उन्होंने फैसला किया कि ये गलत चल रहा है, जो पीपल्स मैंडेट है उस मैंडेट में हमने वापस जाना चाहिए। और वो वापस आए, हमारे साथ आए, हमने सरकार बनाई। यही चीज़ एनसीपी में चल रही थी। एनसीपी में 2014 हो, 2017 हो, 2019 हो, हर समय शरद पवार जी ने bjp के साथ आने के लिए स्वयं हमसे बातचीत की।
शरद पवार जी स्वयं 2014 से
शरद शरद पवार जी ने स्वयं हमसे बातचीत की और ऐन वक्त पर वो पीछे हो गए और अजीत दादा को उन्होंने विलन बनाया। तो अजीत दादा के भी ध्यान में आया कि पार्टी सुप्रिया जी के हाथ में देनी है, इसलिए मुझे विलन बनाया जा रहा है, मेरे लोगों के पर काटे जा रहे हैं, ये पार्टी केवल सुप्रिया जी के लिए चल रही है। तो उन्होंने भी निर्णय लेकर वो भी बाहर आए और हमारे साथ आए। तो ये जो कोई मैंडेट उनका बिखरा, हमने नहीं बिखेरा है, उनके लालसा के कारण, उनके अहंकार के कारण, सत्ता की चाह के कारण और परिवार में ही सत्ता रखने की चाह के कारण ये हुआ है।
कितनी बार लगभग आपने कहा कि 2014 से Sharad Pawar ji to and fro करने की कोशिश कर रहे थे और अजीत पवार जी को विलन बना रहे थे, तो लगभग कितनी बार, मतलब आपके मल्टीपल टाइम्स बातचीत हुई होगी?
हाँ, तीन बार तो हुई है, बिल्कुल हुई है।
मिनिमम तीन बार बातचीत।